नमस्ते दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ चूड़ा मटर। चूड़ा मटर बनाने के लिए मैंने लिया है बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, ये है हरा लहसुन बारीक काट लिया है मैंने, ये है कद्दूकस किया हुआ एक इंच का अदरक का टुकड़ा और एक चम्मच जीरा मरीच पाउडर जिसे मैंने पीस लिया है। ये है तड़के के लिए सूखा लाल मिर्च और दो तेज़पत्ता। ये है मटर जिसे मैंने धो के रख लिया है। और अब सबसे लास्ट में मैं दिखाने जा रही हूँ आपको पोहा या इसे चूड़ा भी कहते हैं, जिसे मैंने धोकर रख लिया है। अब मैं गैस के फ्लेम को ऑन करूँगी। ऑन करने के बाद अब मैं कढ़ाई में तेल डालूँगी। तेल डालने के बाद अब मैं इसे गर्म होने दूँगी। तेल गर्म हो चुका है। सबसे पहले मैं उसमें तेज़पत्ता और लाल मिर्च डालूँगी। इसे मिला लेंगे। इसके बाद मैं इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डालूँगी और इसे थोड़ा भूनेंगे। अदरक थोड़ा भून लेने के बाद उसमें कटे हुए हरी मिर्च डालूँगी और इसे मिला लेंगे। मिलाने के बाद उसमें कटा हुआ प्याज और कटे हुए हरे लहसुन को डाल के उसे अच्छे से भूनेंगे। इसे, इसको मिलाने के बाद इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। प्याज देखिए हल्का सुनहरे रंग का हो चुका है। अब मैं उसमें हरे मटर डालूँगी। मटर को डालने के बाद उसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। मिलाने के बाद अब मैं उसमें पिसा हुआ मसाला डालूँगी। मसाला डालने के बाद मैं उसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालूँगी।
और उसे अच्छे से मिला लूँगी। अब मैं उसे पकने के लिए ढक दूँगी। गैस के फ्लेम को धीमा कर दूँगी। इसे अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें आधा कटोरी से भी कम पानी डालूँगी। इसे अच्छे से मिला लूँगी। मिलाने के बाद मैं इसमें एक चम्मच नमक डालूँगी। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या अधिक कर सकते हैं। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लूँगी। मिलाने के बाद इसे पकने के लिए ढक दूँगी। मसाला और मटर अच्छे से पक चुका है। मैं मटर आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मटर पक चुके हैं। अब मैं इसमें धुले हुए पोहे या चूड़े को डालूँगी। डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरह से मिला लूँगी। ये देखिए, अच्छी तरह से मिल गया है और हमारा चूड़ा मटर बन के तैयार हो चुका है। अब मैं इसे में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालूँगी। हरा धनिया डालने के बाद मैं गैस के फ्लेम को बंद कर दूँगी। गर्मा गर्म हमारा चूड़ा मटर खाने के लिए अब तैयार हो चुका है।